A very good morning to all of you. स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Test series नंबर 6, 1 से 5 तक ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। ये इन्फोर्समेंट एसआई और Bihar daroga pre एग्जाम्स के लिए चलाया जा रहा है। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर मेंस एग्जाम के लिए भी प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। जल्द ही आप लोगों को forest guard, Bihar forest guard के एग्जाम का और दिल्ली पुलिस के एग्जाम का भी प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि कोविड उन्नीस संक्रमित व्यक्ति की सूचना प्रदान करने वाला आरोग्य सेतु ऐप किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा ये चलाया गया है। एक्चुअली इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय का एक डिवीजन है जिसको बोला जाता है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन। उसी डिवीजन ने स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के साथ मिलकर ये ऐप को तैयार किया है। कुछ और इंपॉर्टेंट कोरोना से इंपॉर्टेंट ऐप को याद रखिएगा, जैसे एक है संजीवन ऐप जिसको बिहार सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है क्रोमा, कोरोना संक्रमण के प्रसार को रोकने हेतु। एक है घर घर निगरानी ऐप, इसको पंजाब सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है कोविड उन्नीस के सामाजिक फैलाव को रोकने के लिए। एक है युक्ति पोर्टल जिसको मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है, क्यों? कोरोना वायरस के लिए मंत्रालय द्वारा किए गए प्रयासों की निगरानी हेतु। और एक है प्राज्ञम ऐप जो कि झारखंड सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number second. Question number second कह रहा है विश्व का कौन सा देश ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट सुविधा को पूरी तरह से फ्री करने का निर्णय लिया है। तो अगर हम बात करते हैं कि ये कौन सा देश है तो ये है लक्समबर्ग। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लक्स नहीं है, ये लक्ष्य है, लक्समबर्ग होगा। और ये एक यूरोप महाद्वीप में स्थित कंट्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third. Question number third कह रहा है जनवरी 2020 में किस कंपनी ने 2030 तक कार्बन निगेटिव होने की घोषणा की है। तो ये किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात माइक्रोसॉफ्ट की करते हैं तो इसने ये कहा है कि जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए अब हम जो कार्बन उत्सर्जन वाले जितने भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं उसको हम 2030 तक खत्म कर देंगे। अगर हम बात माइक्रोसॉफ्ट की करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट से याद रखिएगा इसके सीईओ हैं सत्य नडेला और इसको फाउंड किया गया था 1975 में बिल गेट्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four. Question number four कह रहा है किस भारतीय हवाई अड्डे को देश का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त हवाई अड्डा घोषित किया गया है। तो ये किया गया है दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा को। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता, छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है वो है मुंबई महाराष्ट्र में, चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number five. Question number five कह रहा है भारत का पहला जीवित पाल कला संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा। तो ये किया जाएगा कर्नाटक में। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। कर्नाटक से याद रखिएगा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा, यहाँ के गवर्नर हैं वजुभाई वाला और कर्ना वजुभाई बाला और कर्नाटक जो है वो कॉफी, सूरजमुखी और मक्का उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number six. Question number six कह रहा है यूक्रेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं। तो यूक्रेन के जो नए प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है डेनिस सिमगल। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात यूक्रेन की करते हैं तो यूक्रेन जो है वो ईस्टर्न यूरोप में स्थित एक देश है और इसकी कैपिटल का नाम है कीव।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है each and each for equal theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये मनाया गया है 8 मार्च 2020 को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की अगर बात करते हैं तो थीम था I am generation equality realising women's right. Next question है हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नामीबिया से अफ्रीकी चीतों को भारत में पुनर्वास हेतु मंजूरी प्रदान की गई है। भारत के किस वन्यजीव अभयारण्य में इन चीतों को रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा कूनो पालपुर अभयारण्य जो कि मध्य प्रदेश में है। एक चीज ये याद रखिएगा इस क्वेश्चन से कि कहाँ से अफ्रीकी चीतों का पुनर्वास हेतु मंजूरी दिया गया है, तो वो कंट्री है नामीबिया। क्लियर है। अगर हम बात कुनो पालपुर अभ्यारण्य की करते हैं तो ये तो कहाँ स्थित है? ये मध्य प्रदेश में स्थित है। अगर हम बात बुक्सा अभ्यारण्य की करते हैं तो ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। जिम कॉर्बेट अभ्यारण्य जो है ये उत्तराखंड में स्थित है और पचमढ़ी अभ्यारण्य जो है ये भी एमपी में स्थित है। क्लियर है। अगर हम बात नामीबिया की करते हैं तो नामीबिया से याद रखिएगा ये एक दक्षिण अफ्रीका का एक देश है और इसकी राजधानी है विंडहोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है किस राज्य सरकार ने मिशन शक्ति विभाग की स्थापना की है? तो ये किया है उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है, मिशन शक्ति उड़ीसा। अगर हम बात उड़ीसा की करते हैं तो उड़ीसा जो है, उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक और उड़ीसा के गवर्नर का नाम है गणेशी लाल और उड़ीसा जो है वो बॉक्साइट, निकल, क्रोमाइट के उत्पादन में भारत में प्रथम स्थान पर है। ये जो मिशन शक्ति है ये जो सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है, मतलब जो स्वयं सहायता समूह होता है, उनके लिए विशेष विभाग की स्थापना की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है हाल ही में किस भारतीय बैंक ने आई बॉक्स नामक self service delivery facility launch की है? तो ये ऐसा करने वाला जो बैंक है वो है आईसीआईसी बैंक। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। आईसीआईसी बैंक ने ही हाल ही में आई बॉक्स नामक अग्रणी self service delivery facility launch की है। अगर हम बात बैंक ऑफ बड़ौदा की करते हैं तो बैंक ऑफ बड़ौदा से याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर है बड़ौदा में, गठन हुआ था 1908 में और इसके चेयरमैन का नाम है हसमुख अधिया। अगर हम बात एसबीआई की करते हैं तो एसबीआई से याद रखिएगा उन्नीस सौ पंचानवे, पचपन और हेडक्वार्टर मुंबई। अगर हम बात आईसीआईसीआई बैंक की करते हैं तब याद रखिएगा उन्नीस सौ चौरानवे और मुंबई हेडक्वार्टर। केनरा बैंक की बात करते हैं तो केनरा बैंक 1969 और हेडक्वार्टर बैंगलोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 11। Question number 11 कह रहा है नाटो शिखर सम्मेलन 2019 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? तो अगर हम बात नाटो की करते हैं तो पहले तो नाटो का फुल फॉर्म पता होना चाहिए आप लोगों को। नाटो का मतलब होता है the North Atlantic Treaty Organisation, जो कि 1949 में स्टैब्लिश किया गया था और जिसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स बेल्जियम में। क्लियर है। अब अगर हम बात करते हैं दिसंबर 2019 में इसका आयोजन ब्रिटेन में किया जाएगा, बिल्कुल सही है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में की गई थी, ये भी बिल्कुल सही है। और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है, ये भी बिल्कुल सही है। और मेसो, मैसेडोनिया इसका उनतीसवां देश बना है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि मैसेडोनिया जो है इसका तीसवां सदस्य देश बना है, ना कि उनतीसवां।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है बीसीसीआई ने किस से राष्ट्रीय चयन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो बीसीसीआई किया है सुनील जोशी को, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो हमारा सही आंसर है। बीसीसीआई की अगर बात करते हैं तो बीसीसीआई का फुल फॉर्म है board of control for cricket in India. इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ अट्ठाईस में, इसके हेडक्वार्टर है मुंबई में। अभी इसके तत्कालीन प्रेसिडेंट का नाम है सौरभ गांगुली और इसके जो सेक्रेटरी हैं यानी सचिव हैं उनका नाम है जय शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है वर्ल्ड लाइन इंडिया द्वारा जारी डिजिटल लेन देन में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो डिजिटल लेन देन की अगर बात करते हैं तो महाराष्ट्र जो है वो प्रथम स्थान पर है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। महाराष्ट्र से याद रखिएगा यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है उद्धव ठाकरे और महाराष्ट्र जो है वो प्याज और ज्वार का भारत में सबसे बड़ा उत्पादक राज्य भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव कहाँ आयोजन का आयोजन कहाँ किया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऋषिकेश में, उत्तराखंड में, यानी ऑप्शन नंबर सी। अगर हम बात योग दिवस की बात करते हैं तो इस बार का जो उद्घाटन था वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया था और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है वो इक्कीस जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number fifteen. Question number fifteen कह रहा है विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तो वन्य जीव दिवस जो है वो तीन मार्च को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इसको मनाने की जो शुरुआत थी वो दो हज़ार तेरह से किया गया है। अगर हम बात मार्च से इंपॉर्टेंट कुछ और डेज के करते हैं तो याद रखिएगा आठ मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, पंद्रह मार्च विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, बाईस मार्च को बिहार दिवस या फिर विश्व जल दिवस भी मनाया जाता है, तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस और सत्ताईस मार्च को विश्व रंगमंच दिवस। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। वीडियो पसंद आ रहा होगा तो आप लोग एटलीस्ट एक कमेंट करके जरूर मुझे बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लग रहा है, क्योंकि आप लोगों का कमेंट का मैं वेट करते रहता हूं, क्योंकि इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। साथ ही साथ मुझे ये लगता है कि नहीं, मैं जो मेहनत कर रहा हूँ वो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए फ्रूटफुल साबित हो रहा है। ये एडिटोरिया के बुक से प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। जो एडिटोरिया का वॉल्यूम वन बुक आया है ई एस I prelims के लिए, उसके लिए आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सेट नंबर सिक्स, एक से पाँच तक ऑलरेडी अपलोडेड है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number sixteen. Question number sixteen कह रहा है कि किस राज्य ने जाति आधारित जनगणना के लिए प्रस्ताव को पारित किया है? तो ये जो जाति आधारित जनगणना के प्रस्ताव के लिए पारित किया गया है किया है वो किया है बिहार सरकार के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इससे एक चीज याद रखिएगा कि पहली बार भारत में जो जाति आधारित जनगणना थी वो उन्नीस सौ इकतीस में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seventeen. Question number seventeen कह रहा है जनवरी दो हज़ार बीस में आंध्र प्रदेश ने अपने राज्य के लिए तीन राजधानियों की स्थापना की मंजूरी दी है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस संबंध में सत्य नहीं है? इसकी न्यायिक राजधानी अमरावती होगी, गलत है। क्यों? क्योंकि जो न्यायिक राजधानी है वो अमरावती न होकर कुरनूल होगा। इसकी कार्यकारी राजधानी विशाखापट्टनम होगी, बिल्कुल सही है। इसकी विधायी राजधानी कुरनूल होगी, ये गलत है, क्योंकि विधायी राजधानी जो है वो अमरावती होगी। क्लियर है? और ये ऐसा मतलब तीन राजधानियों बनाने वाला देश का प्रथम राज्य भी बन गया है। क्लियर है? अगर हम बात आंध्र प्रदेश की करते हैं तो आंध्र प्रदेश से याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश का गठन एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था और ये भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य भी है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम है जगमोहन रेड्डी और यहाँ के गवर्नर का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है हेलिना रक्षा उपकरण को किस देश ने विकसित किया है? तो हेलिना क्या है, इसको विकसित किया है भारत ने। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अगर हम बात भारत में करते हैं तो भारत में इसको विकसित किया गया है डीआरडीओ के द्वारा, ठीक है। हेलेना की अगर बात करते हैं तो ये fire and forget anti tank missile है, ठीक है, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि चेक गणराज्य की मुद्रा का नाम क्या है? अगर हम बात चेक गणराज्य की मुद्रा की करते हैं तब है कोरुना। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और चेक गणराज्य की राजधानी है प्राग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है ट्रेनों को निजी क्षेत्रों में देने हेतु किस समिति का गठन किया गया है? तो ये किया गया है अमिताभ कांत समिति का। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। अमिताभ कांत से याद रखिएगा, ये नीति आयोग के सीईओ भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है 13 से 26 जनवरी के मध्य विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये जो किया गया है वो किया गया है अबू धाबी यानी यूएई में, यूनाइटेड अरब अमीरात। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और इस वर्ष इस सम्मेलन का जो मुख्य विषय है वो ये था rethinking global consumption production and investment. Next question हमारा क्वेश्चन नंबर 22, वैश्विक प्रति, प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 में भारत का स्थान क्या है? तो 2020 में भारत का स्थान है 72। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और 2019 में था 80, ठीक है, और 2020 में है 72। अगर हम बात करते हैं कि इसके पहले स्थान पर क्या है, तो पहले स्थान पर है नॉर्वे और इसका जारी करता है INSEAD business school. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदूषण को कम करने के उद्देश्य से प्रति माह नो व्हीकल डे मनाने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है राजस्थान गवर्नर ने, राजस्थान के गवर्नमेंट ने। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये हर एक माह के पहले कार्य दिवस पर इसका आयोजन किया जाएगा। अगर हम बात राजस्थान की करते हैं तो यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम है अशोक गहलोत, यहाँ के राज्यपाल का नाम है कलराज मिश्रा, कलराज मिश्र। और ये जो राज्य है वो चांदी कच्चा तेल के उत्पादन में देश का सबसे अग्रणी राज्य भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 24, बीसवां एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? अगर हम बात बीसवां एशियाई खेल के आयोजन करते हैं तो वो होगा तो 2026 में, और इसका 2026 में जो आयोजन किया जाएगा ये नगोया में किया जाएगा जो कि जापान में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। इससे पहले होगा 19वां एशियाई खेल जो 2022 में होगा और इसका आयोजन किया जाएगा चीन में। तो आप उन्नीसवां और बीसवां दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? तो अगर हम बात करते हैं कि सुंदरबन, तो सुंदरबन पश्चिम बंगाल बिल्कुल सुमेलित है, भीतरकनिका उड़ीसा सुमेलित है, पीचर बम तमिलनाडु ये भी सुमेलित है, बेबमनाथ कर्नाटक ये सुमेलित नहीं है क्योंकि बेबमनाथ जो है वो केरल में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है किस बंदरगाह को कॉफी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है सेंटोस बंदरगाह को। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम बात फेजेंडा की करते हैं तो फेजेंडा से याद रखिएगा ब्राजील के कहवा बाग को फेजेंडा कहा जाता है और साओ पोलो से याद रखिएगा कहवा की मंडी को साओ पोलो कहा जाता है। ब्राजील से याद रखिएगा ब्राजील जो है वो पूरे दुनिया में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश भी है। और अगर बात करते हैं भारत में तो भारत में सबसे बड़ा कॉफ़ी का उत्पादक राज्य जो है वो है कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है विश्व वानिकी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व वन्य दिवस या वानिकी दिवस जो है वो 21 मार्च को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ स्थित है? अगर हम बात राष्ट्रीय पोषण संस्थान की करते हैं तो वो हैदराबाद में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। हैदराबाद से और भी कुछ चीज़ें याद रखिएगा, centre for DNA fingerprinting भी यहीं स्थित है और कोशिकीय तथा अमानविक जीव विज्ञान केंद्र भी यहीं स्थित है। अगर हम बात नई दिल्ली की करते हैं तो नई दिल्ली से याद रखिएगा मौसम विज्ञान संस्थान, आयुर्वेद विज्ञान आयुर्वेद संस्थान, भारतीय कृषि अनुसंधान, ये सब नई दिल्ली में स्थित है। अगर हम बात कलकत्ता की करते हैं तो कलकत्ता से याद रखिएगा जूट प्रौद्योगिकी संस्थान, रासायनिकी रासायनिक जैविकी संस्थान, पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग, ये सब कलकत्ता में स्थित है। अगर हम बात देहरादून की करते हैं तो देहरादून से याद रखिएगा पेट्रोलियम संस्थान, वन अनुसंधान संस्थान, ये सब देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि कौन सुमेलित नहीं है? तो देखिए रेनेटिंग पनीर सुमेलित है, जैव प्रौद्योगिकी प्लाई सीमेंट सुमेलित है, गोल्डन चावल विटामिन ए सुमेलित है, ओजोन परत ट्रोपोस्फेयर नहीं सुमेलित है क्योंकि जो ओजोन परत होता है वो स्ट्रेटोस्फेयर में पाया जाता है। और अगर हम बात ट्रोपोस्फेयर की करते हैं तो ट्रोपोस्फेयर से याद रखिएगा जो वायुमंडलीय घटनाएं होती हैं जैसे बादल, आंधी, वर्षा, ये सब इसी मंडल में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है पशुओं को दिए जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लिए लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है? तो ये है डाइको डाइक्लोफिनेक। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। ये जनरली एक दवा है जो पशुओं को दिया जाता है दर्द निवारण में और फिर पशु से खा लेते हैं, फिर इनकेस वो पशु पशु मर गए और मर जाने के बाद गिद्ध उन्हें खाता है। अब गिद्ध जब उन्हें खाता है तो ये गिद्धों के लिए हार्मफुल है और उसके बाद गिद्ध मर जाते हैं, तो इसीलिए ये गिद्धों के लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है हिमालय पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? तो हिमालय पर्वत जो श्रृंखला है वो बलित पर्वत का उदाहरण है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बलित पर्वत को मोड़दार पर्वत भी कहा जाता है और जितने भी अगर हम बात करते हैं आल्पस, एटलस, यूराल, ये सब पर्वत भी बलित पर्वत के ही उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 32। क्वेश्चन नंबर 32 कह रहा है कि डेविड जल संधि किसे जोड़ती है? अगर हम बात डेविड जल संधि की करते हैं तो डेविड जल संधि जो है वो बेफिन की खाड़ी और लेब्राडोर सागर को जोड़ती है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात हडसन की खाड़ी और लेब्राडोर सागर की बात करते हैं तो याद रखिएगा हडसन जल संधि। ठीक है, अगर हम बात मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर की बात करते हैं तब याद रखिएगा युकटान चैनल।
ठीक है, युक्तान चैनल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है किस आंदोलन के दौरान ऑपरेशन जीरो आवर चलाया गया था? तो ऑपरेशन जीरो आवर जो चलाया गया था वो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान चलाया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन के बाद ही ऑपरेशन जीरो आवर 9 अगस्त 1942 को चलाया गया था और इसमें बड़े जो नेताएं थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया था, जैसे गांधी जी हो गए, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, ये सबको गिरफ्तार कर लिया गया था। गांधी जी की अगर बात करें तो गांधी जी को गिरफ्तार करके पूना के आगा खां महल में रखा गया था, राजेंद्र प्रसाद को गिरफ्तार करके बांकीपुर जेल में रखा गया था और जवाहरलाल नेहरू को गिरफ्तार करके अल्मोड़ा जेल में रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है किस व्यक्ति ने रॉलेट एक्ट को जानबूझ की गई हत्या कहकर संबोधित किया था? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, C F Andrews. जो सी एफ एंड्रूज जो थे वो जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए अंग्रेजों को दोषी ठहराया था और कहा था कि उसने जानबूझकर हत्या की है, मतलब जानबूझकर की गई हत्या कह के संबोधित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो वन संरक्षण अधिनियम जो है वो उन्नीस सौ अस्सी में पारित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है इनमें से कौन सी ग्रीस गैस ग्रीस ग्रीन हाउस प्रभाव को उत्पन्न करने वाली गैस है? तो अगर हम बात करते हैं जल बाष्प भी है, मीथेन भी है, ओजोन भी है, तो सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है सिगरेट के धुएं के मुख्य प्रदूषक हैं। तो सिगरेट के धुएं की अगर मुख्य प्रदूषक की बात करते हैं तो है कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन। तो ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों सही होगा, तो इसका जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि आटाकामा मरुस्थल कहाँ स्थित है? आटाकामा मरुस्थल की बात करते हैं तो वो चिली में स्थित है जो कि दक्षिण अमेरिका में है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? तो देखिए अगर हम बात दीनदयाल बंदरगाह गुजरात करते हैं तो ये बिल्कुल सही है। फिर एथरो बन, तो एथरोत आंध्र प्रदेश में नहीं है, वो तमिलनाडु में है, तो ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का तो सही आंसर हो जाएगा option number B, Tuticorin Tamil Nadu बिल्कुल सही है और न्हावा शेवा मुंबई ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number forty. Question number forty कह रहा है shuttling to the top the story of PV Sindhu पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखा गया है बी कृष्ण स्वामी के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और ये पुस्तक जो है वो अभी रिसेंटली अप्रैल 2020 में प्रकाशित किया गया है। अगर हम बात पीवी सिंधु की करते हैं तो पीवी सिंधु से याद रखिएगा ये इंडियन बैडमिंटन प्लेयर हैं और हैदराबाद से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number forty one. Question number forty one कह रहा है गैसोहोल मिश्रण है। तो गैसोहोल जो मिश्रण है वो नब्बे परसेंट उसमें सीसा रहित पेट्रोल होता है और दस परसेंट अल्कोहल होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, ninety percent petrol और ten percent alcohol. Next question है हमारा question number forty two. Question number forty two कह रहा है यदि एक वस्तु एक समान गति से वृत्ताकार पथ पर गतिशील हो तो क्या होता है?
तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका वेग परिवर्तित होता रहता है। देखिए अगर कोई एक समान वृत्तीय गति से गतिशील वस्तु की गति जो होगी वो अपरिवर्तित रहती है, ठीक है, क्योंकि एक समान बोल रखा है तो गति जो होगा वो तो अपरिवर्तित रहेगी, लेकिन जो उसकी दिशा होगी मतलब डायरेक्शन होगा वो लगातार बदलता रहेगा और इसीलिए वस्तु के वेग में परिवर्तन होता रहता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question हमारा question number forty three. Question number forty three कह रहा है कि सुमेलित कीजिए। तो एमीटर जो है वो विद्युत धारा के साथ सुमेलित होगा, हाइग्रोमीटर की अगर बात करते हैं तो ये सापेक्ष आर्द्रता के साथ सुमेलित होगा, बैरोमीटर दाब के साथ और वॉट जो है वो शक्ति के साथ सुमेलित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है बहिष्कृत भारत नामक पुस्तक का प्रकाशन किसने किया था? तो बहिष्कृत भारत नामक पुस्तक का प्रकाशन किया गया था बी आर अंबेडकर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। बी आर अंबेडकर से कुछ और पद, पुस्तक और पत्रिकाएं याद रखिएगा, जैसे शूद्र कौन और कैसे, जनता, जाति का उच्छेद, संघ बनाम स्वतंत्रता, ये सब किसके द्वारा रचित है? ये सब बी आर अंबेडकर के द्वारा प्रकाशित या रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है आधुनिक आधुनिक भारत का निर्माता किसे कहा जाता है? तो आधुनिक भारत का अगर निर्माता की बात करते हैं तो राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। राजा राम मोहन राय से एक चीज़ और याद रखिएगा, इन्होंने 1815 में आत्मीय सभा की खोज की है, 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना किया है और 1828 में ब्रह्म समाज का स्थापना किया है। अगर हम बात दयानंद सरस्वती की करते हैं तो दयानंद सरस्वती से याद रखिएगा इन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना किया है, ठीक है। अगर हम बात बाल गंगाधर तिलक की करते हैं तो बाल गंगाधर तिलक से याद रखिएगा होम रूल लीग 1816 और दादा भाई नौरोजी से याद रखिएगा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन अठारह सौ छियासठ और ब्रिटिश सार्वजनिक सभा 1843। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सार्क का सदस्य राष्ट्र नहीं है? अगर हम बात सार्क की करते हैं तो सार्क की स्थापना तो हुई है 1985 में और इसका मुख्यालय है काठमांडू में और टोटल इसमें आठ देश हैं, मालदीव है, भारत है, पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है और श्रीलंका है। तो दिए गए ऑप्शन में जो चाइना है वो सार्क का सदस्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर forty question number forty seven कह रहा है दीपा मलिक का संबंध किस खेल से है? तो दीपा मलिक का जो संबंध है वो पैरागोला फेंक से होगा, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है, क्योंकि दीपा मलिक जो है वो एक पैरा एथलीट्स हैं। देखिए एक और चीज़ आपको नाम सुनने के लिए मिला होगा, दीपा कर्माकर। दीपा कर्माकर से याद रखिएगा ये जिम्नास्टिक है और दीपा मलिक जो है वो क्या है, पैरागोला फेंक है, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा इन दोनों में। अगर हम बात दीपा मलिक की करते हैं तो दीपा मलिक जो है वो सोनीपत हरियाणा से बिलोंग करते हैं और इन्हें 2019 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड भी मिला है और ये पहली ऐसी इंडियन वुमेन है जिन्होंने पैरा ओलंपिक गेम में, पैरा ओलंपिक गेम्स में मेडल जीता है। 2016 में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 48।
क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब की गई थी? तो दामोदर घाटी निगम की स्थापना की गई है 1948 में, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। और दामोदर घाटी निगम से एक चीज़ याद रखिएगा, यह स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस की, तो ये पीसी महालनोबिस का जन्म दिवस भी है 29 जून, और इसीलिए यहाँ इस दिन को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर हम बात इक्कीस जून को करते हैं तो इक्कीस जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, बीस फरवरी को मनाया जाता है विश्व सामाजिक न्याय दिवस, और अगर हम बात उनतीस जुलाई को करते हैं तो उनतीस जुलाई को मनाया जाता है राष्ट्रीय बाघ दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है ड्यूस डबल फॉल्ट जैसे संबंध, जैसे शब्द का संबंध किस खेल से है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी लॉन टेनिस से है। ठीक है, अगर हम बात क्रिकेट की करते हैं तो क्रिकेट से भी कुछ प्रमुख शब्दावली है जो आप याद रखिएगा, जैसे chinaman, LBW, swing, stroke, cover, mid on, silly point, short pitch. Hockey की अगर बात करते हैं तो हॉकी से याद रखिएगा penalty stroke, side line, under cutting, centre forward, full back. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है प्राकलन समिति के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो देखिए पहला है इसकी सदस्यों की संख्या जो होगी वो कितनी है, 25 होगी, तो ये बिल्कुल आ, सही है। ठीक है, इसमें सदस्यों नहीं सॉरी प्राकलन समिति गलत की बात कर रहा है, तो ये जो है इसमें सदस्यों की संख्या कितनी होती है, इसमें सदस्यों की संख्या 30 होती है, तो ये क्या है, गलत है। अगर हम बात लेकिन मूलतः करते हैं तो मूलतः जो था वो प्राकलन समिति में 25 सदस्य ही थे, लेकिन 1956 में इसके सदस्य की संख्या जो थी वो बढ़ाकर 30 कर दी गई थी। क्लियर है, तो इसके सदस्यों की संख्या कितनी हो जाएगी, 30 हो जाएगी। अगर हम बात करते हैं इसके सदस्यों में से 15 सदस्य लोकसभा और 10 सदस्य राज्यसभा के होते हैं, ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि इस समिति में जो है वो तीसों के तीसों सदस्य जो होते हैं वो सब लोकसभा से होते हैं, इसमें राज्यसभा का कोई भी प्रतिनिधि नहीं होता है। इसका कार्यकाल 3 वर्ष का होता है, ये भी गलत है, क्योंकि इसका जो कार्यकाल होता है वो 1 वर्ष का होता है। कोई भी मंत्री इस समिति का सदस्य नहीं होता है, ये बिल्कुल सही है। तो मात्र 4 सही है, बाद बाकी फर्स्ट सेकंड थर्ड जो है वो गलत है। अगर हम बात प्राकलन समिति की करते हैं तो इससे इंपॉर्टेंट एक चीज़ और याद रखिएगा, प्राकलन समिति जो है वो सबसे बड़ी संसदीय समिति भी है। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि राज्यपाल की सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करता है? तो राज्यपालों के सम्मेलन की अध्यक्षता राष्ट्रपति करेगा, मुख्यमंत्री के सम्मेलन अगर पूछे तब अध्यक्षता प्रधानमंत्री करेगा, और मुख्य सचिवों के सम्मेलन अगर पूछे तब कोई कैबिनेट सचिव करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है सूची 1 और सूची 2 का सही मिलान करें। अगर हम बात सूची 1 और सूची 2 का बात करते हैं तो पहले में दिया हुआ है भाग 5। भाग 5 की अगर बात करते हैं तो ये मैच करेगा संघ सरकार के साथ, और इसका जो अनुच्छेद है वो है अनुच्छेद 52 से लेकर अनुच्छेद 151।
अनुच्छेद भाग 10 की अगर बात करते हैं तो भाग 10 में विवृत है अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र, तो ये मैच करेगा इसके साथ। और भाग 10 में है 244 अनुच्छेद और 244 का क। अगर हम बात भाग 15 की करते हैं तो भाग 15 निर्वाचन और निर्वाचन यानी 324 से लेकर तीन सौ उनतीस अनुच्छेद। अगर हम बात भाग 20 की करते हैं तो ये संविधान संशोधन प्रक्रिया और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। क्लियर है। चलिए अगर हम बात और कुछ इंपॉर्टेंट भाग की भी कर लेते हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, वो है भाग एक, जिसे संघ और उसका राज्य क्षेत्र, राज्य क्षेत्र है, उसमें अनुच्छेद एक से लेकर चार तक विवरण है। भाग दो में है नागरिकता, जो है अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह। भाग तीन में है मौलिक अधिकार, अनुच्छेद बारह से पैंतीस। भाग चार में है नीति निदेशक तत्व, अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन। भाग चार के क में है मूल कर्तव्य, जो कि इक्यावन क के तहत है। भाग सत्रह में है राजभाषा, जो कि है तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन। और भाग अठारह में है आपात उपबंध, जो कि है तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है आयरलैंड के संविधान से भारतीय संविधान में लिया गया, तो राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत बिल्कुल आयरलैंड से लिया गया है। राष्ट्रपति की निर्वाचन पद्धति ये भी लिया गया है। राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन ये भी लिया गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उच्च न्यायालय को अभिलेखीय न्यायालय का दर्जा देता है? तो ये देता है अनुच्छेद 215। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 15। अनुच्छेद 15 के तहत उच्च न्यायालय को अभिलेखीय न्यायालय का दर्जा देता है और अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत उच्चतम न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। तो ये दोनों याद रखिएगा, अनुच्छेद 215 उच्च न्यायालय को अभिलेखीय न्यायालय का दर्जा देता है और अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत उच्चतम न्यायालय जो है वो एक अभिलेख न्यायालय है। अगर हम बात उच्च न्यायालय की करते हैं, मतलब हाई कोर्ट की करते हैं, तो उससे इंपॉर्टेंट कुछ और अनुच्छेद भी आप याद रखिएगा। एक है अनुच्छेद 214 जो ये कहता है कि संविधान के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होगा। और एक और याद रखिएगा अनुच्छेद 231 जो ये कहता है कि दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही हाई कोर्ट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है भारत की राजभाषा निम्न में से कौन कौन है? तो अगर हम बात करते हैं भारत की राजभाषा तो ये क्या है, भारत की राजभाषा देवनागरी लिपि में हिंदी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट एक अनुच्छेद याद रखिएगा, अनुच्छेद 343 जो ये कहता है कि संघ की आधिकारिक भाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है भारत का संविधान किस प्रकार का है? तो भारत का जो संविधान है वो साधारणतः एकात्मक है तथा विशेष स्थिति में संघात्मक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है भारत का संविधान कहता है कि अवशिष्ट अधिकार किसके पास होंगे? तो जो अवशिष्ट अधिकार होगा वो होगा संघ की संसद के पास रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अनुच्छेद दो सौ अंठानवे के अनुसार संघ के पास अवशिष्ट शक्तियां होंगी, वैसा अधिकार जिन्हें किसी भी सूची में नहीं रखा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है किस प्रस्ताव को पारित किए जाने पर मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना पड़ेगा? तो ये है अविश्वास प्रस्ताव। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अब इस बस अविश्वास प्रस्ताव से याद रखिएगा, अविश्वास प्रस्ताव जो है वो सदन में विपक्षी दल के किसी भी सदस्य के द्वारा रखा जा सकता है, लेकिन प्रस्ताव के पक्ष में कम से कम 50 सदस्यों का होना आवश्यक है और प्रस्ताव प्रस्तुत किए जाने के 10 दिन के अंदर इस पर चर्चा होना भी आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि लोक लेखा समिति से संबंधित तथ्यों में सही कौन है। ठीक है, तो इसमें कुल 22 सदस्य होते हैं, ये बिल्कुल सही है। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं जिसमें 15 लोकसभा से होंगे और 7 सदस्य जो होंगे वो राज्यसभा से होंगे। ठीक है, तो इसमें राज्यसभा के 15 सदस्य होते हैं, नहीं ये गलत है। क्यों? क्योंकि अभी हमने देखा कि 15 लोकसभा से होते हैं और 7 राज्यसभा से होते हैं, तो दूसरा गलत है। और फिर है इन समिति में सदस्यों को प्रतिवर्ष अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर चयन किया जाता है, यह भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन में फर्स्ट और थर्ड सही है और सेकंड गलत है। अगर हम बात लोक लेखा समिति की करते हैं तो इसको प्राकलन समिति की जुड़वा बहन भी कहा जाता है और इसे लघु लोकसभा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है भारतीय संविधान की छठवीं अनुसूची में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इस अनुसूची के अंतर्गत नहीं है? तो देखिए छठवीं अनुसूची की बात करते हैं तो उसमें यह कहा गया है कि असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान है। तो इस, इसमें जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर का जिक्र इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है तीव्रतर संपोषणीय और अधिक समावेशी विकास निम्न में से किस पंचवर्षीय योजना का केंद्रीय बिंदु था? केंद्रीय बिंदु था तो ये था बारहवीं पंचवर्षीय योजना का। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अगर बात करते हैं तो बारहवीं पंचवर्षीय योजना से आप ये चीज़ याद रखिएगा कि ये 2012 से लेकर 2017 तक था, लेकिन 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग की जगह पर नीति आयोग को ले आया गया। अगर हम बात नौवीं पंचवर्षीय योजना की करते हैं तो ये था उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2002 और इसमें जो था वो ये रखा गया था सर्वोच्च प्राथमिकता, न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता के साथ विकास। अगर हम बात दसवीं पंचवर्षीय योजना की करते हैं तो ये था 2002 से लेकर 2007 और इसका उद्देश्य था देश में गरीबी और बेरोजगारी समाप्त करना और अगले दस वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दुगनी करना। अगर हम बात ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की करते हैं तो ये था 2007 से लेकर 2012 और इसका उद्देश्य था तीव्रतम एवं समावेशी विकास। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है गिल्ट एज्ड मार्केट निम्न में से किससे संबंधित है? तो गिल्ट एज्ड मार्केट जो है वो सरकारी प्रतिभूतियों के व्यापार से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है निम्न में से कौन भारत में योजना अवकाश की अवधि थी? तो भारत में जो योजना अवकाश की अवधि थी वो था उन्नीस से लेकर 1969 तक। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए हुआ क्या था कि तीन तीय जो पंचवर्षीय योजना था वो एकदम से असफल हो गया था और उसके असफल और फिर भारत पाक युद्ध हो गया, इसके कारण थोड़ा आर्थिक अस्थिरता भी आई और फिर भीषण सूखे के कारण ये सारे रीजन के कारण जो था वो पंचवर्षीय योजनाओं को विराम दे दिया गया। और पंचवर्षीय योजना को विराम देने के बाद एक अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ से लेकर इकतीस मार्च 1969 तक तीन वार्षिक योजनाओं का संचालन किया गया और इसे ही हम लोग प्लान हॉलीडे या फिर योजना अवकाश कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है चालू खाते के संदर्भ में किस वर्ष रुपए को पूर्ण रूप से परिवर्तनीय घोषित कर दिया गया? तो ये किया गया था 19 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। रुपए से एक चीज याद रखिएगा कि रुपए के लिए जो सिंबल ऐसे जो बनाया गया है ये बनाया है अशोक, सॉरी उदय कुमार ने। क्लियर है, उदय कुमार उनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है सारगैसो क्या है? तो सारगैसो की अगर बात करते हैं तो ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित वनस्पति क्षेत्र है जो कि इसका नाम घास के मैदान के नाम पर रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्री वनस्पति क्षेत्र है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है डायोमेंटिना गर्त या खाई किस महासागर में स्थित है? तो डायोमेंटिना गर्त की अगर बात करते हैं तो ये हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ी खाई है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। लेकिन अगर पूरे विश्व की बात करते हैं तो विश्व में जो सबसे गहरी खाई है वो मैरीना गर्त है और वो कहाँ स्थित है? प्रशांत महासागर में स्थित है। प्रशांत महासागर से याद रखिएगा मैरीना गर्त, टोंगा गर्त और मिडनाओ गर्त। अगर हम बात अटलांटिक महासागर की करते हैं तो अटलांटिक महासागर से याद रखिएगा प्यूरो, प्यूरिटो रिको। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है बरमूडा त्रिभुज का त्रिकोण किस महासागर में स्थित है? तो बरमूडा त्रिभुज का जो त्रिकोण है वो उत्तर पश्चिम अटलांटिक महासागर में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। ठीक है, यह बरमूडा और प्यूर्टो रिको को मिलाकर बनने वाला एक त्रिकोणीय समुद्री क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है आग्नेय चट्टान ग्रेनाइट का रूपांतरित रूप है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्रेनाइट नीस के साथ। अगर हम बात सीट की करते हैं तो सीट से याद रखिएगा बेसॉल्ट, अगर हम बात संगमरमर की करते हैं तो याद रखिएगा चूना पत्थर, और अगर हम बात स्लेट की करते हैं तब याद रखिएगा सेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कहता है जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम स्वयं विभाजन चाहते हैं, यह किसने कहा था? तो ये कहे थे सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा यह कहा गया था, क्योंकि वो मुस्लिम लीग के द्वारा जो परेशानियां पैदा की जा रही थी बार बार, इससे उन्होंने परेशान होकर ये कहा था कि जिन्ना विभाजन चाहे या नहीं चाहे, अब हम ही विभाजन चाहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग के कुल कितने प्रतिनिधि शामिल हुए थे? तो ये 26 अक्टूबर 1946 की बात कर रहा है। तो 26 अक्टूबर 1946 को प्रस्ताव के द्वारा मुस्लिम लीग के 5 प्रतिनिधि को अंतिम सरकार में शामिल किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है the native states of India पुस्तक के लेखक कौन है? तो द नेटिव स्टेट्स ऑफ पुस्तक लिखी गई है विलियम ली वार्नर के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है अनवार ए सुहाइली किसका फारसी अनुवाद है? तो ये पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 74, भारत में प्रिंटिंग प्रेस का आगमन किस देश की देन मानी जाती है? तो ये पुर्तगालियों का माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के युद्ध में ब्रिटिश का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में ब्रिटिश का जो सबसे कट्टर दुश्मन था वो था मौलवी अहमदुल्लाह। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा और इसे ही सर्वोत्तम सैनिक भी कहा गया है अठारह सौ सत्तावन के युद्ध में। मौलवी अहमदुल्लाह की बात करते हैं तो ये फैजाबाद का नेतृत्व कर रहे थे। ठीक है, अगर हम बात खान बहादुर खां की करते हैं तो ये बरेली का नेतृत्व कर रहे थे और लियाकत अली जो थे वो इलाहाबाद का नेतृत्व कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है राजा राम मोहन राय की मृत्यु के पश्चात ब्रह्म समाज का नेतृत्व किसने किया था? तो अगर राजा राम मृत्यु की बात की बात कर रहे हैं तब ब्रह्म समाज का जो नेतृत्व था वो देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा किया गया था, क्योंकि जो देवेंद्र नाथ टैगोर थे वो राजा राम मोहन राय के प्रमुख अनुयायी थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Debendranath Tagore. और फिर इसके बाद केशव चंद्र सेन ने आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किया था। अगर हम बात राजा राम मोहन राय की करते हैं तो इनसे याद रखिएगा, इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत भी कहा जाता है, आधुनिक भारत का जनक भी कहा जाता है और नव जागरण युग के पितामह भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है 1937 में प्रांतों में सरकार निर्माण के उपरांत कांग्रेस का शासन कितने माह तक रहा था? तो देखिए सरकार बनी थी जुलाई 1937 में और इस्तीफा दिया था अक्टूबर 1939 में। तो कुल मिला के अगर ऐसे देखा जाए तो रहा था 28 माह। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए हुआ क्या था कि जब कांग्रेस में चुनाव हुआ था, जब पहली बार चुनाव हुआ था तो कांग्रेस जो था वो ग्यारह में से आठ प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी। छः प्रांतों में कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत मिला था और दो में वो मिलकर सरकार बनाया था। फिर क्या हुआ कि 1 सितंबर 1939 को द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हुआ और ब्रिटिश सरकार जो था वो बिना भारतीयों से पूछे हुए भारतीयों को युद्ध में झोंक दिया था और कांग्रेस ने इसी का विरोध करते हुए एक नारा भी दिया था और कहा था ना कोई भाई ना कोई पाई, और उसने इसी नारे के साथ अपने द्वारा शासित प्रांतों के सभी मंत्रिमंडलों से त्यागपत्र दे दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है सरस्वती पत्रिका का संपादन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता था? तो सरस्वती पत्रिका का जो संपादन है वो महावीर प्रसाद द्विवेदी के द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन किया जाता था, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, महादेवी वर्मा से भी एक चीज याद रखिएगा, चांद, महाचांद जो था वो महादेवी वर्मा के द्वारा संपादित किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? अगर हम बात करते हैं द्वितीय गोलमेज सम्मेलन की, तब आपके दिमाग में आ गया होगा 7 सितंबर 1931।
और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी अकेले कांग्रेस का प्रतिनिधित्व कर रहे थे और शासन ने सरोजनी नायडू और मदन मोहन मालवीय को व्यक्तिगत रूप से सम्मेलन में भाग लेने के लिए मनोनीत किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा महात्मा गांधी भी, सरोजनी नायडू भी और मदन मोहन मालवीय भी, मतलब एक, दो और तीन तीनों। ठीक है, इससे एक चीज और याद रखिएगा, गोलमेज सम्मेलन से प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ बारह नवंबर उन्नीस सौ तीस, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस, तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले थे बी आर अंबेडकर, जो कि अछूतों के प्रतिनिधित्व के रूप में भाग लिया था, और तीनों गोलमेज सम्मेलन के समय इंग्लैंड के जो प्रधानमंत्री थे उनका नाम था James Ramsay MacDonald. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है मैकडोनाल्ड आयोग किससे संबंधित है? तो मैकडोनाल्ड आयोग जो है वो अकाल के जांच के लिए उन्नीस सौ में गठित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अकाल जांच। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 कह रहा है दक्कन कृषक राहत अधिनियम कब पारित किया गया था? तो दक्कन कृषक राहत अधिनियम जो है वो पारित किया गया था 1879 में। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 कह रहा है कि भक्ति आंदोलन को दक्षिण से उत्तर भारत लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो भक्ति आंदोलन को दक्षिण से उत्तर भारत लाने का जो श्रेय है वो रामानंद को दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात कबीर की करते हैं तो कबीर से याद रखिएगा इनका उपदेश शब्द जो है वो सिखों के आदिग्रह में संग्रहित है और कबीर की वाणी के संग्रह को बीजक नाम से जाना जाता है। अगर हम बात चैतन्य की करते हैं तो चैतन्य से याद रखिएगा इन्होंने गोसाई संघ की स्थापना भी की थी, किया था और सकीर्तन प्रथा को जन्म दिया था। अगर हम बात तुकाराम की करते हैं तो तुकाराम से याद रखिएगा इसने इस बात पर बल दिया था कि सभी मनुष्य जो है वो परमपिता ईश्वर की संतान है और इस कारण सभी मनुष्य आपस में सामान्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 कह रहा है निम्न में से सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। अगर हम बात प्रथम बौद्ध संगीति की करते हैं तो ये राजगृह में हुआ था और अजात शत्रु के कार्यकाल में हुआ था, तो ये अजात शत्रु के साथ मैच करेगा। अगर हम बात द्वितीय बौद्ध संगति की करते हैं तो ये वैशाली में हुआ था कालाशोक के शासनकाल में, जो कि शिशुनाग वंश का था। अगर हम बात तृतीय बौद्ध संगति की करते हैं तो तृतीय बौद्ध संगति पाटलिपुत्र में हुआ था, जो अशोक के शासनकाल में मौर्य वंश का राजा था। अगर हम बात चतुर्थ बौद्ध संगति की करते हैं तो ये कश्मीर कुंडलवन में हुआ था और यहाँ कनिष्क राजा था कुषाण वंश का। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा बौद्ध संगति है जो बिहार से बाहर हुआ था, तो ये चतुर्थ बौद्ध संगति ही है जो कि कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि गांधी जी के निम्नलिखित आंदोलन को कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। अगर हम बात अहमदाबाद असहयोग आंदोलन की करते हैं तो असहयोग आंदोलन से याद रखिएगा 1920, रॉलेट सत्याग्रह से याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस, खेड़ा आंदोलन से याद रखिएगा 22 मार्च 1918 और अहमदाबाद मिल हड़ताल से याद रखिएगा 15 मार्च 1918। तो अब आप लोग आराम से इसको मैच कर सकते हैं। अहमदाबाद मिल हड़ताल से याद रखिएगा सबसे पहले यही गांधी जी भूखे रहे थे और भूख हड़ताल किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell भी कहा जाता है। देखिए मानव शरीर की अगर बात करते हैं तो मानव शरीर की हर कोशिका में डीएनए पाया जाता है और जो अधिकांश डीएनए होता है वो कोशिका के नाभिक में पाया जाता है, जिसको हम लोग न्यूक्लियर डीएनए भी कहते हैं। लेकिन कुछ डीएनए जो होते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, जिसको माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 86। क्वेश्चन नंबर 86 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो सही है चाल बराबर दूरी बटा समय। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर है, यही कि चाल बराबर दूरी बटा में समय। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 87। क्वेश्चन नंबर 87 कह रहा है किन गुणों में हार्मोन जो है वो एंजाइम से भिन्न होता है? तो ये सभी प्रोटीन नहीं है, इन गुणों में जो होगा वो हार्मोन एंजाइम से भिन्न होगा, क्योंकि एंजाइम जो होता है वो मुख्य रूप से प्रोटीन से बना हुआ होता है, लेकिन जो हार्मोन हार्मोन होता है वो प्रोटीन के साथ साथ अमीनो एसिड, स्टेरॉयड ये सबसे मिलकर बना हुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 88। क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा है न्यूटन का प्रथम गति नियम कहलाता है। तो न्यूटन का जो प्रथम गति नियम है वो गैलीलियो का नियम भी कहलाता है और जड़त्व का नियम भी कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। न्यूटन का जो प्रथम गति नियम है वो ये कहता है कि जब तक कोई बॉडी रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहना चाहेगा, जब तक कोई बॉडी है वो मोशन में है वो मोशन में रहना चाहेगा, जब तक कि हम उस पर कोई बाहरी बल अप्लाई नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रोग विटामिन ए की कमी के कारण होता है? तो विटामिन ए के कमी के कारण जो रोग है वो या तो रतौंधी है या फिर जीरो जीरो थैलेमिया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम विटामिन ए की बात करते हैं तो विटामिन ए का जो केमिकल नेम है वो है रेटिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहा है एक बायोक्रेटिक जिसे अल्ट्रासोनिक ध्वनि का उपयोग किया जाता है वो क्या है? तो वो है सोनोग्राफी। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। सोनोग्राफी की अगर बात करते हैं तो ये एक चिकित्सक प्रक्रिया है जो शरीर के अंदर अंगों, ऊतकों एवं रक्त प्रवाह की गतिशील छवियों का उत्पादन करने के लिए उच्च आवृत्ति ध्वनि तरंगों का उपयोग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 91। क्वेश्चन नंबर 91 कह रहा है यदि लोलक की लंबाई मतलब पेंडुलम की लंबाई चार गुनी कर दी जाए तो लोलक की झूलने की अवधि क्या होगी? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो तो हो जाएगा दोगुनी हो जाएगी। देखिए अब थोड़ा सा यहाँ पे समझ लीजिए, लोलक की अगर बात करते हैं तो पेंडुलम, पेंडुलम की जो लंबा ये है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला तो लेंथ ऑफ द पेंडुलम और दूसरा acceleration due to gravity. Length of the pendulum से वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, मतलब लेंथ ऑफ पेंडुलम बढ़ाएंगे तो लेंथ लोलक की लंबाई अगर हम लोग बढ़ाएंगे तो उसका जो टाइम पीरियड है मतलब झूलने की जो अवधि है वो भी बढ़ेगा, और अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बढ़ाएंगे तब उसका जो टाइम पीरियड है वो घटेगा। तो वो एक से मतलब लेंथ ऑफ द पेंडुलम से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। क्लियर है? तो और कितना होगा, एक चीज एक फार्मूला आप लोग पढ़े होंगे, टी बराबर two pi under root L upon में जी। क्लियर है? तो लेंथ के लिए तो सबसे अच्छा फार्मूला है, लेंथ को जितना बढ़ाया और लोलक के झूलने की अवधि पूछे उसका अंडर रूट कर दीजिए। यहाँ चार गुना पूछा है तो हम लोग चार का अंडर रूट कर दिए तो दो आया है तो दुगनी हो जाएगी। अगर बोलता है कि लोलक की लंबाई नौ गुना बढ़ाया तो नौ को अंडर रूट करेंगे, यानी जो झूलने की अवधि है वो तीन गुना बढ़ेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 कह रहा है वायु अंगार गैस में मुख्य घटक होता है। तो वायु अंगार गैस जो होता है वो इसका उपयोग कांच एवं धातु निष्कर्षण उद्योग में किया जाता है और ये लगभग इसमें सीओ जो होता है वो बत्तीस percent, N two sixty five percent और सी ओ टू तीन परसेंट होता है, मतलब सी ओ, एन टू और सी ओ टू मिलाकर बना हुआ होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 93, इनमें से कौन सा हार्मोन पीयूष ग्रंथि से स्रावित नहीं होता है? तो पीयूष ग्रंथि से स्रावित नहीं होता है कैल्सीटोनिन जो है वो थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है, बाद बाकी ये तीनों हार्मोन जो है वो पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हमारा है 94, मादा जनन तंत्र में किसको मुख्य अंग कहा जाता है? तो माना जन, मादा जनन तंत्र में फैलोपियन ट्यूब को हम लोग, जिसको हम लोग डिंबवाही नलिका कहते हैं, उसको सबसे महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95। क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है एंटीबायोटिक्स का आविष्कार किसने किया था? तो दुनिया का जो सबसे पहला एंटीबायोटिक मेडिसिन था वो था पेनिसिलिन और उसके आविष्कारक थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाचन का अंतिम उत्पाद है? अगर हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट पाचन का अंतिम उत्पाद तब हो जाएगा ग्लूकोज। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97। क्वेश्चन नंबर 97 कह रहा है स्वच्छ रेल, स्वच्छ भारत रिपोर्ट के अनुसार इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो रिपोर्ट के अनुसार जयपुर देश का सबसे स्वच्छ रेलवे स्टेशन है, बिल्कुल सही है। रिपोर्ट के अनुसार उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन को 2019 में सबसे स्वच्छ रेलवे जोन बताया गया, ये भी बिल्कुल सही है। और यह सर्वेक्षण भारतीय गुणवत्ता परिषद के द्वारा किया गया, ये भी सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 98। क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है नोमेडिक एलिफेंट 2019 संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच किया गया है? तो ये किया गया है भारत और मंगोलिया के बीच। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और हुआ कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में हुआ है। अगर हम बात भारत और मालदीव की करते हैं तो भारत और मालदीव से याद रखिएगा एक कुबेरियन जो है युद्ध अभ्यास वो भारत और मालदीव के बीच होता है। अगर हम बात थाईलैंड की करते हैं तो थाईलैंड से याद रखिएगा कॉर्पोरेट, कॉर्पेट और अभ्यास मैत्री जो है वो थाईलैंड के बीच होता है। थाईलैंड से एक और याद रखिएगा सीटमैक्स। सीटमैक्स जो है वो भारत, सिंगापुर और थाईलैंड ये तीन देशों का एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है अक्टूबर 2019 में एफएटीएफ ने किस एशियाई देश को ग्रे सूची से बाहर किया है? तो ये श्रीलंका को बाहर किया है, लेकिन पाकिस्तान अभी भी ग्रे लिस्ट में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Sri Lanka. Finance FATF की अगर बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म होता है the financial action task force और इसका गठन 1989 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 100। क्वेश्चन नंबर 100 कह रहा है सितंबर 2019 में किस शहर में साइबर, साइबर अपराध जांच पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? तो ये किया गया है नई दिल्ली में। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात सीबीआई की करते हैं तो सीबीआई के जो डायरेक्टर हैं वो उनका नाम है ऋषि कुमार शुक्ला। सीबीआई का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली और इसे फॉर्म किया गया था 1941 में As the police special police establishment. Clear है? तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ पहले आप लोग pdf डाउनलोड कर लीजिएगा और pdf डाउनलोड करने के बाद खुद से अटैम्प्ट कीजिएगा और अटैम्प्ट करने के बाद फिर से आप ये वीडियो को देखिएगा और इससे आपका एक क्विक रिविजन भी होता चला जाएगा और आपको बहुत सारी नई चीज़ें भी सीखने के लिए मिलते रहेंगे। Thanks for watching.